सक्सेस सीडीज में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम कक्षा नौहिंदी संच्यन भाग एक के पार्ट पांच हामित खा के कठिन शब्दों के अर्थ और उनका वाक्य में प्रयोग देखेंगे अबाजान का अर्थ होता है पिता एक उदाहरन वाक्य अबराम के अबाजान शहर से बाहर गए है अलंस्त का अर्थ होता है मस्त एक उदाहरन वाक्य रोहन अलंस होकर गाने सुन रहा है आगजनी का अर्थ होता है उपद्रवियों द्वारा लगाई गई आग उदाहरन वाक्य ऐसे है आगजमी की खबर आए दिन अकबार में आती रहती है आताईयों का अर्थ होता है अत्याचार करने वाले आताईयों को वाक्य में ऐसे प्रयोग करे कुछ लोग स्वभाव से ही आताई होते है इमान का अर्थ होता है धर्म पर विश्वास एक उदाहरन वाक्य उसके लिए यारी इमान की तरह है अलादे का अर्थ होता है संताने वाक्य में अलादे का प्रयोग इस तरह से होगा शाम के चार अलादे है अधेर उम्र का अर्थ होता है धलती उम्र अधेर उम्र को वाक्य में ऐसे प्रयोग करे युवाओं से लेकर अधेर उम्र के पुरुष उसे पसंद करती है क्षुद का अर्थ होता है भूख उदाहरन वाक्य ऐसे है छोटे बच्चे क्षुद से तड़प रही है चाम से का अर्थ होता है शौक से एक उदाहरन वाक्य लड़किया बहुत ही चाव से चाट खाती है जहान का अर्थ होता है संसार एक उदाहरन वाक्य इस जहान में बहुत से जीव जन्तु है जालिमों का अर्थ होता है अत्याचार करने वाले वाक्य में जालिमों का प्रयोग इस तरह से होगा हमें जानिमों से बचकर रहना चाहिए जोही का अर्थ होता है जैसे ही एक उदाहरन वाक्य हम सडक के मोर से जोही घूमे की समुद्रतट दिखाई पढ़ने लगा तश्तरी का अर्थ होता है प्लेट उदाहरन वाक्य ऐसे है तश्तरी में नाश्ता डालकर परोसा गया तरिप्त का अर्थ होता है संतोष एक उदाहरन वाक्य वह बहुत खुश और तरिप्त लग रहा है दडियल का अर्थ होता है दाढ़ी वाला दडियल को वाक्य में ऐसे प्रयोग करे दढ़ियल बुढधा अपने बालक्मी में हुक्का पी रहा है धौस जमाकर का अर्थ होता है गुस्सा दिखा कर जबर्दस्ती वाक्य में धौस जमाकर का प्रयोग इस तरह से होगा गुंडे धौस जमाकर अपना काम करवा लेते हैं बेखटके का अर्थ होता है बिना किसी हिचकिचाहट के एक उदाहरन वाक्य रानी बेखटके शीशी सूम कर बेहोश हो गई बेतर्तीबी का अर्थ होता है बिना किसी तरीके के बेतर्तीबी को वाक्य में ऐसे प्रयोग करे लड़के ने दफ्तर में फाइले बेतर्तीप क्रम में सजा दे ध्यान पूर्वक का अर्थ होता है पूरे ध्यान से एक उदाहरन वाक्य उसने अपना ग्रहकार्य ध्यान पूर्वक किया नियती का अर्थ होता है भाग्य एक उदाहरन वाक्य हमें वहीं मिलता है जो हमारी नियती में होता है परदेश का अर्थ होता है दूसरे देश परदेश को वाक्य में ऐसे प्रयोग करे नरेश परदेश जाकर बस गया पश्टो का अर्थ होता है प्राचीन भाशा एक उदाहरन वाक्य इस देश की प्रमुख भाशाएं उर्दू, पंजाबी, सिंधी, बलूची और पश्तो है पौरानिक का अर्थ होता है जिसका उल्लेक पुराणों में हुआ हो उदाहरन वाक्य ऐसे है गंदा नदी के साथ अनेक पौरानिक कथाय जुड़ी हुई है फक्र का अर्थ होता है गर्व वाक्य में फक्र का प्रयोग इस तरह से होगा जब कोई वक्ता श्रेश्ठता का परिचय देता तो वे फक्र से भर उठते हैं मोल का अर्थ होता है खरीदना मोल को वाक्य में ऐसे प्रयोग करे पुराना फर्मीचर कबार की दुकानों से पानी के मोल पर खरीदा गया सालन का अर्थ होता है गोश्ट या सबजी का मसालेदार शोरवा एक उदाहरन वाक्य भूख लगने पर मैंने सालन के साथ चावल खाया बेपरवाही का अर्थ होता है बिना किसी परवाह के एक उदाहरन वाक्य शराब पीकर लोग बहुत बेपरवाही से गाड़ी चलाते हैं मुल्क का अर्थ होता है देश एक उदाहरन वाक्य हमारे मुल्क में विभिन्न समुदाई के लोग रहते हैं विंती का अर्थ होता है प्रार्थना वाक्य में विंती का प्रयोग इस तरह से होगा मैंने भगवान से विंती की मुझे इंतेहान में पास करवा दे सकुचा का अर्थ होता है हिचकिचाना एक उदाहरन वाक्य सोनाली ने बहुत ही सकुचे से अपने मन की बात बताई सेंकना का अर्थ होता है पकाना पाक्य में हस्तरेखा का प्रयोग इस तरह से होगा पंडित जी ने दोनों हस्तरेखा का विशलेशन किया अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेर करें इस प्रकार की वीडियोस के लिए सकसे सीडीस यूट्यूब चैनल क को सब्सक्राइब करें थैंक यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यूट्यू